तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं Instagram की सेट, स्टोरी सेटिंग के बारे में, पूरी Instagram Story की फुल सेटिंग्स बताने वाला हूं दोस्तों। तो कैसे उन सेटिंग को आप कर पाएंगे अपने मोबाइल में, कैसे Instagram Story को आप चेंज कर पाएंगे और क्या-क्या वो सेटिंग्स होती हैं Instagram Story से रिलेटेड और कैसे कैसे उसका यूज़ कर पाएंगे दोस्तों। तो ए टू जेड बताने वाला हूँ Instagram Story की सेटिंग्स के बारे में, कैसे आप उसको, उसको यूज़ कर पाएंगे, पूरी स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूँ कैसे आप उसको इनेबल कर पाएंगे, कैसे उसको डिसेबल कर पाएंगे और एक्चुअल में क्या उसका यूज़ होता है। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
दोस्तों आपको सबसे पहले जाना होगा अपने मोबाइल के Instagram पे। Instagram पे जाने के बाद आप यहाँ दो तरीके से आप यहाँ सेटिंग में जा सकते हैं। तो मैं दोनों तरीके बता दूँ। सबसे पहले अगर आप अपने प्रोफाइल में जाएंगे, आप प्रोफाइल में जाने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ आपको थ्री लाइन्स मिल रही हैं। आपको जाना है थ्री लाइन्स में। यहाँ थ्री लाइन्स में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है नीचे सेटिंग वाले ऑप्शन में, आपको दिख रहा होगा दोस्तों। यहाँ सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाने के बाद यहाँ पर जाना है आपको प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे। जैसे इस प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पर आपको मिल रहा होगा, देखिएगा नीचे मैं Comment, टैग, मेंशन और उसके नीचे आपको मिल रहा है स्टोरी वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। आपको उस पर क्लिक करना है स्टोरी वाले ऑप्शन पे, तो ये ऑप्शन खुल जाएगा, आपको दिख रही है सेटिंग्स खुल जाएंगी। तो एक तो हो गया आपको तरीका कि आप यहाँ से सेटिंग्स में जा सकते हैं और आपको एक शॉर्टकट्स बता रहा हूँ, तो वहाँ से जाके और पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा कैसे आप इसको यूज़ कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको जाना है अपने यहाँ होम वाले पेज पे। होम पे जाने के बाद आपको यहाँ से स्वैप करेंगे लेफ्ट हैंड साइड, तो आप देखेंगे आपका ये खुल चुका है Instagram, आपका यहाँ पर खुल गया है। Instagram Story का आपका ऑप्शन यहाँ खुल गया है। यहाँ पर आपको जाना है ऊपर की तरफ सेटिंग का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, यहाँ जाना है आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे। जैसे आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेरेंस मिलने वाला है। यहाँ पर आपको जाना है स्टोरी वाले सेटिंग पे। स्टोरी वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आप देखेंगे आपको यहाँ से यहाँ पर सेटिंग्स मिल रही है। सबसे ऊपर ऑप्शन मिल रहा है आपको हाइड स्टोरी फ्रॉम। आपको हाइड स्टोरी फ्रॉम मतलब कि अगर आप यहाँ पर किसी यूज़र को सिलेक्ट कर लेंगे तो आपकी स्टोरी उस बंदे को नहीं दिखेगी, चाहे आप कितनी भी स्टोरी डाल देंगे तो उस बंदे को कभी वो आपकी स्टोरी नहीं दिखेंगी। तो हमेशा के लिए उसके लिए हिडन हो जाएंगी, या बोल सकते हैं उसके लिए स्टोरी आपकी ब्लॉक हो जाएगी, आपकी स्टोरी उसको नहीं दिखेगी। तो आपको यहाँ जाना है, यहाँ हाइड वाले जीरो पीपल पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको लाइक मैं अपना ही नाम यहाँ पर ढूंढ लेता हूँ, जो मेरी दूसरी आईडी है, तो मैं उसी नाम को अपने वाले को ढूंढ के यहाँ से मैं आपको दिख रहा होगा Sunny. अब मैं अपने वाले को यहाँ से कर लेता हूँ ब्लॉक। आपको यहाँ टिक करने के बाद यहाँ से कर देना है बैक। आप जैसे ही बैक करेंगे तो आपको यहाँ दिख रहा होगा एक बंदा आपका टिक आ गया है, और यहाँ बाहर आएंगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा वन यूज़र सिलेक्टेड। तो अभी अपडेट हो जाएगा, जीरो पीपल दिख रहा है या वन पीपल, यहाँ डन कर दूंगा तो ये देखिए डन कर दिया मैंने। वापस जाऊँगा तो आप देखेंगे यहाँ वन पर्सन आ गया और वन पर्सन पर क्लिक करेंगे तो ये वन पर्सन कौन है, ये मेरा नाम ऊपर दिख रहा है कि मेरी, मेरे को ही ये स्टोरी नहीं दिखेगी मेरी दूसरी वाली आईडी पे अगर मैं डालूंगा तो। ये इसलिए होता है, अगर आप किसी बंदे को ब्लॉक करना चाहते हैं तो आप यहाँ से उसको यूज़ कर सकते हैं, अपनी स्टोरी नहीं दिखाना चाहते तो आप यहाँ से उसको इनेबल कर सकते हैं, सारी स्टोरी आपकी नहीं दिखेंगी उसको। तो मैं इसको हटा देता हूँ।
हटाने के बाद दोस्तों यहाँ नीचे आएंगे, आपको नीचे और ऑप्शन मिल रहा है क्लोज फ्रेंड का। क्लोज फ्रेंड का ऑप्शन दोस्तों होता क्या है, अगर आपने कभी स्टोरी डाली है तो आपको पता होगा स्टोरी में आपको एक ऑप्शन मिलता है क्लोज फ्रेंड का ऑप्शन। मैं आपको बता देता हूँ कैसे। तो अगर आपने अभी तक क्रिएट नहीं करा है क्लोज फ्रेंड तो आप यहाँ पर क्लिक क्रिएट कर लीजिए। यहाँ जाना है गेट स्टार्टेड पे, यहाँ पर आप क्लोज फ्रेंड को किसी को भी आप क्रिएट कर सकते हैं। तो लाइक मैंने एक ये ले लिया और एक ये दो लोगों को ले लिया है। दो लोगों को मिनिमम लेके आपको यहाँ से क्रिएट करेंगे तो ये क्रिएट हो गई। अब होगा क्या दोस्तों, मैं अब उसको बता देता हूँ उसको एक्चुअल में यूज़ कैसे होता है। यहाँ डन कर लेते हैं। डन करने के बाहर आएंगे तो यहाँ पर मैं कोई सी भी स्टोरी को यहाँ पर कर लेता हूँ उसको फ्रंट कैमरे पे और उसको कर लेते हैं, एक स्टोरी क्लिक कर लेते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर क्लिक कर ली। तो यहाँ पर मैंने दोस्तों यहाँ क्लिक कर लिया, आप देखेंगे यहाँ स्टोरी वाला ऑप्शन दिख रहा है और नीचे दिख रहा है क्लोज फ्रेंड। जो मैंने दो क्लोज फ्रेंड बना के रखे हैं, अगर मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा तो ये मेरी स्टोरी सिर्फ क्लोज फ्रेंड को दिखेगी और बाकी अदर लोगों को नहीं दिखेगी। तो ये क्लोज फ्रेंड का ऑप्शन होता है, ये ऐसा काम करता है। अगर यहाँ पे सेंड पे भी जाएंगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा शेयर। अगर क्लोज फ्रेंड में मैं शेयर कर दूंगा ये स्टोरी तो सिर्फ मेरे क्लोज फ्रेंड जो जो होंगे उन्हीं को ही ये स्टोरी दिखेगी और किसी को स्टोरी नहीं दिखेगी। तो ये असली होता है। आप चाहें तो कितने भी क्लोज फ्रेंड कर सकते हैं। अगर आपने आपकी आईडी पब्लिक है तो बहुत सारे लोग यूज़र हो जाते हैं, तो उसके लिए अगर आप चाहते हैं क्लोज फ्रेंड बनाने के लिए अपने फ्रेंड सर्कल या आप जो भी चाहते हैं तो आप वहाँ इजीली बना सकते हैं। तो आपकी स्टोरी सिर्फ वही लोग ही देख पाएंगे जिसको आपने क्लोज फ्रेंड पे कर रखा है। उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलता है अलाउ रिप्लाई एंड रिएक्शन का ऑप्शन। दोस्तों इसमें होता क्या है, यहाँ पर आपने एवरीवन कर रखा है और इसमें सबसे ऊपर एवरीवन बाय डिफॉल्ट रहता है, उसके नीचे पीपल यू फॉलो और तो दोस्तों एवरीवन में क्या होता है, कोई भी आपके, मैं बता देता हूँ उसका यूज़ क्या है, उसके लिए आपको चलते हैं बाहर स्टोरी पे। तो स्टोरी पे जाने के लिए मैं अपनी स्टोरी पे ले जाता हूँ। मैंने ये जो स्टोरी डाल के रखी है आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये नीचे सेंड मैसेज का ऑप्शन आ रहा है। तो आप यहाँ पर क्विक रिएक्शन भी कर सकते हैं और चाहें तो कमेंट भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये वाला जो बॉक्स है नीचे कमेंट वाला अगर इनेबल ना हो, ये ऑफ रहे या फिर उन लोगों के लिए रहे जिनको आपने फॉलो करके रखा है और जिन्होंने आपको फॉलो करके रखा है तो ही इनेबल रहे, तो आपको ये करना क्या रहेगा, उसके लिए आपको जाना है यहाँ पर स्टोरी वाले सेटिंग में, अपने स्टोरी में जाना है, यहाँ जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है स्टोरी वाले, यहाँ पर आपको कर देंगे अगर पीपल यू फॉलो पे, तो जिनको आपने फॉलो करा हुआ या जिन्होंने आपको फॉलो करा है सिर्फ वही आपके इसको स्टोरी पे कमेंट या रिएक्शन दे पाएंगे। उसके नीचे अगर ऑफ कर देंगे तो कोई भी आपके कमेंट या स्टोरी पे रिएक्शन नहीं दे पाएगा। तो ये इसलिए होता है। उसके नीचे आएंगे सेविंग टू गैलरी। अगर आप चाहते हैं कि आप कोई भी स्टोरी डालें अपनी गैलरी में सेव हो जाए तो आप यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर सेव स्टोरी टू आर्काइव में डालते हैं। यहाँ पर क्या होता है, अगर आप कोई भी अगर स्टोरी डालते हैं तो चौबीस घंटे बाद ऑटोमेटिक वो डिलीट हो जाती है और ऑटोमेटिक वो आर्काइव में चली जाती है। वहाँ जाके अगर आप बाद में अपने हाईलाइट में डाल सकते हैं या कहीं भी उसको डाल सकते हैं। और आप चाहते हैं अपने फ़ोन में सेव हो जाए तो आप सेव टू गैलरी का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। सेम ऐसे ही नीचे आपको सेव लाइव टू आर्काइव के लिए भी कर रखा है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो लाइव वीडियो अगर आप चाहते हैं इंस्टाग्राम पे वो भी सेव रहे तो आप यहाँ पर उसको इनेबल कर दीजिए, तो आपकी लाइव वीडियो भी यहाँ पर सेव होना चालू हो जाएगी आर्काइव में, वो भी तीस दिन के लिए ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगी।
उसके नीचे जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल रहा है अलाउ रीशेयरिंग टू स्टोरी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्टोरी को कोई शेयर कर सके तो आप इसको इनेबल कर दीजिए। अगर नहीं चाहते कि आपकी कोई स्टोरी को शेयर नहीं करे तो आप इसको ऑफ कर देंगे, तो कोई भी आपकी स्टोरी को शेयर नहीं कर पाएगा। तो ये इसलिए होता है। और उसके नीचे आता है अलाउ शेयरिंग का ऑप्शन, ये भी सेम है, वहाँ री शेयरिंग होता है, यहाँ शेयरिंग का ऑप्शन होता है। अगर आप चाहते हैं शेयरिंग ना हो तो आप इसको भी यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। तो इन दोनों ऑप्शन को अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्टोरी को शेयर ना करे तो आप इसको ऑफ कर दीजिए। उसके बाद सबसे नीचे आपको मिल रहा है share your story to Facebook. अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्टोरी को फेसबुक पर शेयर हो जाए तो आप इसको इनेबल कर दीजिए। आपको यहाँ अपना फेसबुक अकाउंट को लिंक करना होगा, आप देख रहे हो यहाँ पर दिख गया है। आपको अपना फेसबुक अकाउंट इनेबल करना होगा तो आपकी स्टोरी ऑटोमेटिक वहाँ पर पोस्ट होने लग जाएगी फेसबुक पे। तो ये इसलिए होता है। तो दोस्तों ये मैंने आपको कुछ ये सेटिंग्स बताई जो कि स्टोरी से रिलेटेड थी, पूरी सेटिंग दोस्तों। तो थैंक यू।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया, Subscribe करना ना भूलें। और मुझे Instagram फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।